दोस्तों, केवल म्यूजिक एक्सपीरियंस को इनहेंस करने के लिए भी आज के मार्केट के अंदर इतने ज्यादा ऑप्शन अवेलेबल है कि अपन खुद कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिरकार मुझे खरीदना क्या है। पहले बात थी तो भाई साहब पहले केवल सीमित आइटम मिलते थे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी खरीदने के अंदर। सिंपल सा कंसेप्ट होता था कि भाई साहब आप टीवी ले रहे हैं, उसके साथ में स्पीकर आएगा। पहले ब्लैक एंड व्हाइट टीवी आते थे, फिर रंगीन आए, बहुत धीरे धीरे चेंजेस आए। लेकिन साउंड इंडस्ट्री के अंदर वो चेंजेस बहुत लेट आए। लेकिन अभी इतनी ज्यादा वेराइटीज अवेलेबल है कि बंदा कंफ्यूज हो जाता है कि यार खरीदे क्या। आज की तारीख के अंदर अगर अपन एक चार हजार रुपए का बजट लेके चलते हैं तो बाजार में आपको amplifier भी देखने को मिलेंगे जिसके साथ में आप स्पीकर कनेक्ट करके बजा सकते हो, वो भी अच्छी पावर वाले होते हैं। Home theater भी देखने को मिलेंगे, वो भी अच्छी पावर वाले होते हैं, अच्छी लुकिंग वाले होते हैं। और Soundbar भी देखने को मिल जाएंगे आपको। चार हजार के अंदर पार्टी बॉक्स भी देखने को मिल जाएंगे। चार हजार के अंदर आपको ब्लूटूथ स्पीकर भी देखने को मिल जाएंगे। चार हजार के अंदर बहुत ज्यादा ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, लेकिन वो सारे आइटम के साउंड सिग्नेचर अलग होते हैं। मेरा मेन मोटिव ये है कि मैं आपको ये समझा पाऊं कि भाई साहब ये आखिरकार इतने सारे आइटम अलग अलग बना रखे, वो किस पर्पज से बना रखे। तो अगर अपन बात करें एक नॉर्मल home theater या फिर amplifier के परचेज की, तो वहां पे बहुत ज्यादा आपके दिमाग में कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है, क्योंकि अगर बात एक home theater परचेस करने की आ रही है तो वहां पे जस्ट स्टीरियो सेपरेशन ही काम कर सकता है, या फिर आप चाहे तो सराउंडिंग पे भी जा सकते हैं। amplifier ही खरीदना है तो उस पर केवल आपको एक स्टीरियो सेपरेशन मिलेगा या एक मोनो चैनल मिलेगा। जहां पे अपना बजट है केवल चार से पांच हजार रुपए, तो एक नॉर्मल कोई भी home theater की बात करें वो आपको क्या क्या ऑफर कर सकता है, सब अपन क्वालिटीज को लेकर चल रहे हैं, सब तरीके की बात करेंगे। सबसे पहले जो आपको एक सिंपल amplifier होगा, जो कि आपको एक नॉर्मल amplifier आप कह सकते हैं, चार से पांच हजार के अंदर, वो आपको ऑफर करेगा two point one stereo channel output. आपकी चॉइस है, आप चाहे तो पांच हजार में मोनो भी ले सकते हैं, लेकिन मोनो और स्टीरियो का कंपैरिजन मैंने आपको काफी अच्छे से समझा रखा है। इस वीडियो के अंदर अपन केवल इतना सा बात कर रहे हैं कि एक amplifier है टू पॉइंट वन आपको ऑफर कर देगा पांच से चार हजार रुपए के आसपास, और एक home theater है वो आपको क्या क्या ऑफर करता है। तो भाई साहब यहाँ पे home theater के अंदर टू पॉइंट वन, फोर पॉइंट one ये सब दो हजार से चालू, हालांकि वो फेक है लेकिन वो दो हजार से चालू है। फेक पर भी मैंने वीडियो बनाई है, बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगी कि जो आपको ये दो हजार के अंदर सेवन पॉइंट वन ये फोर पॉइंट वन मिल रहे हैं ना, कितने असली है कितने नकली, उस पर भी मैंने वीडियो बनाई है। बहुत जल्दी आपको ये जो दस वीडियो अभी आने वाली है इस वीडियो के बाद में, उसके अंदर बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। अभी बात करते हैं अपन की भाई साहब एक दो हजार का home theater को छोड़ो, पांच हजार के home theater में अगर ढंग से home theater आप ले रहे हैं टू पॉइंट वन मिल सकता है, फोर पॉइंट वन मिल सकता है, ठीक है। अगर प्रॉपर फोर पॉइंट वन है तो वो मिल जाएगा पांच से चार के आसपास में। लेकिन अगर आप चाहें तो भाई साहब मुझे सैटेलाइट ही सैटेलाइट चाहिए तो उसका कंसेप्ट अलग है, वो कभी और समझाऊंगा। नॉर्मल amplifier के अंदर आपको मिल रहा है टू पॉइंट वन, home theater के अंदर आपको मिल सकता है two point one plus four point one, दोनों आपकी चॉइस है। अब बात करते हैं कि उसके अलावा क्या मिल सकता है। तो जो नॉर्मल amplifier होगा वो आपको दो सौ से तीन सौ वोट तक का पावर इजीली प्रोवाइड करवाएगा चार से पांच हजार के अंदर। लेकिन एक जो सिंपल home theater होगा वो आपको केवल सौ वोट तक का मैक्सिमम पावर दे पाएगा। स्टार्ट होते हैं साठ वोट, सत्तर वोट, अस्सी वोट, नब्बे वोट, सौ वोट तक जाते हैं। मुश्किल से सौ वोट से ऊपर कोई भी home theater होगा वो आपको प्रोवाइड करेगा, चार से पांच के अंदर ये क्वालिटी नहीं दे पाएगा, ठीक है। दोनों कंपेरिजन हो गए। तो अगर आपको चाहिए पावर, लाउडनेस, अच्छा खासा बेस, पंची बेस, ठीक है, और एकदम धमाकेदार ऑडियो, amplifier की तरफ जा सकते हैं। आपको चाहिए soft vocal, soft audio and लो बेस, डीप बेस, मतलब amplifier बहुत अच्छा डीप बेस निकाल लेता है, ये मैं मानता हूँ, बहुत अच्छा निकाल लेता है। home theater भी निकाल सकता है। अभी जिस टाइप के amplifier की अपन बात करें उसके अंदर पॉसिबिलिटीज कम है कि आपको एक सबवूफर सपोर्टेड amplifier मिल जाए। आप चाहे तो लो पास लगा के उसको कर सकते हैं इजीली, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपको इनबिल्ट सबवूफर सपोर्टेड नहीं मिलेगा। तो लो बेस के लिए अपन home theater की तरफ एक पॉइंट रख सकते हैं कि हाँ home theater के पास में अच्छा लो बेस मिल जाएगा, लेकिन amplifier की लाउडनेस पंच उससे काफी ज्यादा ऊपर होगा, ये भी आप समझ सकते हैं। उसी के साथ में एक चीज और होगी, अगर आप एक amplifier परचेस करते हैं तो चार से पांच हजार आप अगर amplifier पे फोकस करके ले रहे हैं, आपको ये भी ध्यान रखना है कि amplifier के साथ में कोई स्पीकर ड्राइवर नहीं आने वाला है, कोई स्पीकर इंक्लोजर नहीं आने वाला। आपको इंक्लोजर या तो अलग से परचेस करने पड़ेंगे या बनवाने पड़ेंगे, स्पीकर ड्राइवर आपको अलग से परचेस करने पड़ेंगे या बनवाने पड़ेंगे। बट अगर आप एक चार से पांच हजार का home theater खरीदते हैं उसके अंदर आपको सारे आइटम इन बॉक्स मिलेंगे। एक चीज मैं आपको और बता देता हूँ, दो तीन कंपनी के home theater को आप छोड़ दीजिए, उसके अलावा कोई भी आपको भाई साहब ढंग से ऑडियो का सेपरेशन नहीं देने वाला। ये चीज मैं हंड्रेड परसेंट श्योर होकर आपको बोल सकता हूँ। अगर आप home theater परचेस करते हैं चार से पांच के आसपास में, ठीक है, जो कि home theater आपको अच्छी खासी ऑडियो दे रहा है, लेकिन ये चांसेस बहुत कम है कि वो कंपेरेटिवली amplifier के बराबर की आपको ऑडियो दे पाएगा। कारण amplifier अपन यूज कर रहे हैं तो उसके अंदर अपन क्या क्या यूज कर सकते हैं, अपन एक चार इंच का ट्वीटर यूज कर सकते हैं, एक छह इंच का मिड स्पीकर या फिर नॉर्मल स्पीकर यूज कर सकते हैं। सबवूफर सपोर्टेड है तो एक आठ इंच का सबवूफर इजीली यूज कर सकते हैं। अगर सबवूफर सपोर्टेड नहीं है तो अपन छह इंच के स्पीकर की जगह छह इंच का या फिर आठ इंच का एक वूफर यूज कर सकते हैं। और ये अपने को बहुत इजीली बहुत अच्छी ऑडियो देने वाला है और बहुत शानदार सेपरेशन के साथ देने वाला है। क्यों? क्योंकि amplifier के ऊपर पर्टिकुलर आउटपुट है भाई साहब, ट्रेबल का अलग कंट्रोल है, बेस का अलग कंट्रोल है, वोकल का अलग कंट्रोल है, ये आपको home theater में मिलेगा। अगर आप ट्वीटर में सेपरेशन की बात करें, फिर कंपेयर कर रहे हैं home theater से, तो जहां पे अपन चार इंच का ट्वीटर यूज कर सकते हैं वहां पे वो ढाई इंच का ट्वीटर कहाँ पे कंपेयर हो सकता है। जहां पे अपन छह इंच का एक स्पीकर यूज कर रहे हैं या फिर एक वूफर यूज कर रहे हैं आठ इंच का, वहां पे एक चार इंच का वूफर स्पीकर या फिर फुल रेंज स्पीकर कहाँ कंपेयर हो सकता है। जहां पे अपन आठ या एक दस इंच का सबवूफर यूज कर पाएंगे वहां पे एक साढ़े छह इंच का या फिर सवा पांच इंच का सबवूफर कहाँ कंपेयर हो सकता है। तो इसलिए अगर आपका फोकस मूवीज पे नहीं है, आपका डॉल्बी से कोई लेना देना नहीं है, आपका मूवीज से कोई लेना देना नहीं है, आपका सराउंडिंग से कोई लेना देना नहीं है, अगर आपको जस्ट म्यूजिक एक्सपीरियंस इनहेंस करना है एंड एक स्टीरियो सेपरेशन काफी होता है एक ढंग के म्यूजिक को सुनने के अंदर, एक ढंग के म्यूजिक का एक्सपीरियंस लेने के अंदर। और एक चीज और होती है, अगर आप एक मल्टीपल स्पीकर को लेके सोचते हो कि मुझे सराउंडिंग मिल जाएगी, वो पॉसिबल नहीं है। अगर एक 500 वोल्ट का amplifier हुआ तो मैं पर्टिकुलर चैनल के ऊपर अगर दो दो तीन तीन स्पीकर एक ही चैनल पे एक साथ डाल दूं तो वो सराउंडिंग नहीं क्रिएट करेंगे, वो जस्ट एक स्पीकर का एक्सटेंशन होगा जो कि केवल कमरे की आवाज को भरने का काम करेगा, ना कि वो एक सराउंडिंग क्रिएट करेगा। क्यों? क्योंकि रीजन यहाँ पे ये है कि लेफ्ट और राइट चैनल के ऊपर सेम फ्रीक्वेंसी जा रही है, सेम इन्फॉर्मेशन जा रही है। आप एक चीज समझ चुके होंगे कि home theater खरीदना है तो क्यों खरीदना है, amplifier खरीदना है तो क्यों खरीदना है। जो दो से तीन चार पॉइंट मैंने आपको बताए हैं, इनको ध्यान में रखिएगा। आप ऐसा मत सोचिएगा कि भाई साहब amplifier काफी ज्यादा चीप दिखते हैं, नहीं दिखते भाई साहब। amplifier की जो पावर है ना, एक बार आप सुनोगे तो आप फिर सोचोगे कि ये चीप नहीं, बहुत ज्यादा प्रीमियम है। और उसी के साथ में जो आप ड्राइवर यूज करने वाले हो, कस्टमाइजेशन आपके हाथ में है, जैसा चाहो वैसा यूज कर सकते हो। home theater के अंदर वो इतना ज्यादा पॉसिबल नहीं हो पाता है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलेंगे ऐसी किसी और वीडियो के अंदर। जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों चैनल का रीच काफी ज्यादा डाउन है, करना कुछ नहीं है, एक अच्छा सा कमेंट कर देना है, कुछ समझ में नहीं आया तो पूछ सकते हो, लाइक कर दीजिए वीडियो को। मिलेंगे ऐसी किसी और वीडियो के अंदर।